सत्य के साथ पतले हैं और ना अधीक मोटे तो समझने कि वो समान आकार यानी नेचुरल हैं ऐसे लोग स्थिर व्यक्तितों के मालिक होते हैं रिलेशन्सिप की बात करें तो किसी भी रिष्टे को लेकर ऐसे लोग बहुत ही भावुक और शान्त होते हैं पतले होट जिने लड़कियों के उपरी और निचले होट पतले दिखाई दें वो ज्यादा तर अकेले रहना पसंद करती हैं जो लड़के इस तरह के आकार के होटों के मालिक होते हैं वो अकेले में ही घंटों बिताते हैं और कभी भी खुद को तनहा महसूस नहीं करतें पार्टनर के साथ भी खुल कर अप दोस्त लाइफ पार्टनर भी साबित होते हैं लेकिन यहर चीज में खुद को पूर्टा और सुंदर्टा के साथ तलाश करते हैं क्यूपीट बो यानि धनुश के आकार वाले होटों के लोगों की या लड़कियां हो या लड़के हो जिनके भी होट धनुशाकार में हैं य इनके मन मुताबिक मिलता है क्योंकि इन्हें खूब प्यार करने वाले पार्टनर जो मिलते हैं जिन लड़कियों का उपरी होट नीचे वाले से मोटा होता है वो अति आत्मी विस्वासी यानि बहुत ही कॉन्फिडेंट होते हैं इनकी भावनाएं मजबूत और ध्रण होत सुभाव से बहुत ही समवेधन शील यानि बहुत ही इमोशनल होते हैं ये जरुवतमन लोगों की मदद करना बहुत पसंद करते हैं यानि समाज में इनकी खास पहचान होती है अपने पार्टनर को लेकर भी ये काफी इमोशनल होते हैं आखिर में बात करें वीयाकार वाले शेप के होटों की तो ऐसी लड़कियाँ अगर वीयाकार शेप के होट वाली है तो समجھ लीजिए कि मन की चंचल और बहुत ही मात्वाकांक्षी होती हैं अपने केरियर को लेकर काफी सजग होती हैं इसके साथ ही अपनी पती या अपने पत्नी के बती काफी लगाव और सानभूत रखने वाले होते हैं वी आकार के शेप के होटों के मालिक तो अब आप जान गए होंगे कि होट आपकी परसनालिटी के बारे में क्या कहते हैं अपने बारे में कुछ जानना है तो आईने के सामने खड़े हो जाईए देखिए आपके होट किस शेप में हैं किस शेड़ी में आते हैं और समझ लीजिए कि आपका व्यक्तित्तो और आपका रूमानी सभाव कैसा है Bureau Report TV News Virus उत्राखंड